दोस्तो स्वागत है भकत कौमिनिकेसिन के एक और ने वीडियो में आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कौलहान यूनिवर्सिटी चाहभासा की ओर से यूजी फर्स सेमिस्टर सेसन दोहजा तेईस सताइस का जो है रेजिस्टरसन सिलिप डाउनलोड होना स्टा हो चुका है और यहां पर दोस्तो हम लोग बात करेंगे यह जो रेजिस्टरसन सिलिप आप देख पा रहे होंगे ना दोस्तो यही वही रेजिस्टरसन सिलिप है यानि सेसन दोहजा तेईस सताइस का ही रेजिस्टरसन सिलिप है तो इस रेजिस्टरसन सिलिप को आप लोग कैसे डाउनलोड कर पाएंगे देखिए सबसे पहले आपको जो है Google पे जारकन युनिवर्सिटी सर्च करने होंगे जैसे ही आप सर्च करेंगे ना दोस्तों तो आप लोग को कुछ सर्च रिजल्ट में आप लोग को कुछ इस परकार का दीखेगा तो आप सबसे पहला जो लि साइड में जो है login सेक्षन आपको यहां पर दिख रहे होंगे इसमें दोस्तों आपको अपने username और password यहां पर फिलब करके कैपचा आपको फिलब करके login करना होगा बड़ दोस्तों बहुत सारे student बहुत सारे जो student है वे लोग दोस्तों अपना जो username और password नहीं जानते हैं login कर लेते हैं न दोस्तों तो आप लोग को कुछ इस पर करका जो है interface देखने को मिलेगा इसमें दोस्तों आप लोग राइट साइड में देख सकते हैं आपको अपना नाम दिखेगा इसमें दोस्तों आप लोग को अपना username और इसमें आप लोग का जो email ID है और mobile नमर आपको यहां पर देखने को मिलेगा इसके बाद दोस्तो आप लोगों क्या करेंगे आप लोगों left side में देखिये बहुत सारा option है ना दोस्तो इसमें आप λोग view application में click करेंगे जैसे आप λोगों इसपे click करेंगे आप लोगों को कुछ इस पर करका जो है interface दिखेगा इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे देखें राइट साइट टोप में आप देख सकते हैं create profiles है नहीं यहाँ पे दोस्तों इसके बाद देखें applications लिखा रहेगा आपको इस पे ही सिर्फ click करना होगा इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं अपना application number आपका जो है university का नाम और इसमें दोस्तों आप लोग का college का नाम आप यहाँ पे देख सकता हैं इसके बाद दोस्तों courses आप यहाँ पे देख सकता हैं इसके बाद दोस्तों आप लोग का जो application का जितने भी step हुए होंगे वो सब दोस्तों आपको यहाँ पर दिखेंगे दोस्तों तो इसमें देखें रेजिस्टरन सिलिप का एक option आपको यहाँ पर दिख रहा होगा तो आप इस पर किलिक करेंगे इस जैसे किलिक करेंगे न दोस्तों आपको अपना जो रेजिस्टरन सिलिप है वो सो होने लग देखेंगे और दोस्तों सायधी आपको पता होगा कि यानि सायधी आपको पता था कि रेजिस्टरन सिलिफ जो है डिकलर कर दिया गया है डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है तो देखें इसमें आप लोग का जो रेजिस्टरन सिलिफ है वो कैसा दिखेंगा क्या क्या लि दिखेगा जो कि दोस्तो के यू से start होगा इसके बाद राइट साइड में आपलों का year of registration आपको यहां पे देखने को मिलेगा इसके बाद आपलों का college का नाम आपका नाम आपका नाम जो है हिंदी में आपका पिता जी का नाम आपका पिता जी का नाम हिंदी में आपका माता जी का नाम आपका माता जी का नाम हिंदी में इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर जो है आपका date of birth यहां पर देखने को मिलेगा इसके बाद दोस्तों राइट साइड में आप देख सकते हैं इसमें आप लोग का जो कास्ट का केटिगरी होता है यानि जे जेनरल, OBC, EBC1, BC जो भी होंगे आप जो जो भी कास्ट केटिगरी के होंगे वो आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा इसके बाद दोस्तों आप लोग का जो क्लास करोन नमर होगा यही बड़े बात है दोस्तों आप लोग का अगर क्लास करोन नमर नहीं पता है न दोस्तों आप यहां प आप देख सकते हैं, discipline type आप देख सकते हैं, तो यह सब दोस्तों आप लोग का जो resistance लिए यह सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जागा, तो दोस्तों अभी हम लोग बात कर लेते हैं, माल लेजे आप अपने जो है username और जो password है, आपको नहीं पता है, जी हाँ दोस्तों आपको अपने username और password नहीं पता है, तो दोस्तों हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, इसमें देखिए, दो, तीन option आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, do not have an account, इसके बाद forget password और username, तो आप लोग सबसे पहले username पर क्लिक करेंगे, username पर क्लिक करेंगे न दोस्तों, तो आप लोग को loading होगा और एक page आपको यहाँ पर खुल के आजागा, तो सबसे पहले आपको जो है अपना mobile number यहाँ पर इंटर करने होंगे, या फिर दोस्तों आपको और यह जो capture है इसको इंटर करके search पर क्लिक करूँगा, देखिए दोस्तों अभी वह जो process करने के बाद आपका जो email ID है और जो mobile number है न दोस्तों उसमें एक OTP भेजा गया है, तो उस OTP में को यहाँ पर flip करेंगे और verify पर क्लिक करेंगे, यानि verify OTP पर क्लिक करेंगे, इसके बाद देखिए दोस्तों आपको अपना username यहाँ पर देखने को मिल जागा, मेरा case में दोस्तों यहाँ पर तीन चार username दीख रहा होगा, बड़ दोस्तों आपका case में दोस्तों एक ही username दीखेगा, तो आप इसको note down कर लेजे या फिर copy कर लेजे, इसके बाद दोस्तों आप लोग क्या करेंगे, इसके बाद दोस्तों आप लोग इसमें, जो है, click here for login sergeant पे जाएंगे, इसके बाद दोस्तों, आप लोग को कुछ परकार का इंटरफेस दिखेगा, तो आप लोग को क्या करना होगा, इसके बाद आप तो अपने यूजर नम जान लिया है, अभी दोस्तों आपलोग को जो है अपना फासवोर्ड यहां पर जानना होगा इसके लिए फासवोर्ड पर क्लिक करेंगे इसके बाद देखिए दोस्तों आपको अपने यूजर नेम यहां पर इंटर करना होगा जो यूजर नम दोस्तों अभी ही आप फाइंड किये होंगे उस यूजर नम को यहां पर फिलप करेंग फासवोर्ट किस परकार का होना चाहिए दोस्तों माल लेज़े आपका नम मोहन है तो capital M यूज कीज़े उसके बद O H A N ये आप small यूज कीज़े इसके बद आप कोई सा भी एक special character यूज कर लेज़े इसके बद आप कुछ भी number आप यहाँ पर use कर सकते हैं मैं यहाँ पर आपको example समझाया हूँ आप कोई सा भी password रख सकते हैं बट combination वाला होना चाहिए यानि आपका जो है इसमें capital letter भी होना चाहिए small letter भी होना चाहिए आपका special character भी होना चाहिए इसमें आपका number भी होना चाहिए तो ऐसा password आप यहाँ पर रखेंगे इसके बाद change password पर click करेंगे देखिए दोस्तों आपका जो password है वो reset हो चुका है यानि आपका जो password है वो भी मिल चुका है तो दोस्तों आप username भी find कर लिए हैं और password भी find कर लिए हैं अभी दोस्तों आप क्या कीजेगा अभी आप easy way में जो है login कर पाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग क्या क्या जाने हैं इस वीडियो में हम लोग registration सिल्प को भी down-lood करना सिखें registration में क्या क्या है वो भी हम लोग इस वीडियो में आप लोग को बताने की कोसिस किया हूँ और दोस्तों अगर आप लोग अपना यूजर नेम और फास्वर्ट भूल गए होंगे तो उसको भी कैसे फाइंड करते हैं ये वीडियो में हम लोग पूरा पूरी दोस्तों हम लोग किया है अगर ये वीडियो अपनों को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए दोस्तों को सेर कीजिए और चैनल पर लिए होंगे तो प्ली सस्क्राइब कर दिजिए दोस्तों थैंक्यू पर वाचिंग